पूछ लीजिए जी।
जैसे अगर सिर्फ़ 2 ही मिनट बाकी हो, जैसे अगर सूरज तुलू होने में, तो क्या हम पहले फ़र्ज़ पढ़ सकते हैं, सुन्नत को बाद में पढ़ सकते हैं?
बिल्कुल आप आ, नहीं सुन्नत फर्ज आप दो जो चाहे पहले पढ़ें। जब मान लीजिए आप जो करें दो मिनट बाकी है, जाहिर है आप सो गए होंगे, कोई उजर रहा होगा तभी दो मिनट बाकी है, तो जब भी आपकी नींद खुले आप फौरन पढ़िए।
जी।
आप चाहें तो पहले फर्ज पढ़ें, चाहे तो नफिल पढ़ें, सुन्नत पढ़ें, बल्कि आप पहले सुन्नत ही पढ़ें क्योंकि तरतीब में सुन्नत पहले है।
जी।
लेकिन अगर सुन्नत पहले पढ़ेंगे तो हो सकता है कि वो न वक़्त निकल जाए, सूरज तुलू हो जाए।
तो भाई सुन्नत का भी तो वक्त होता है, सुन्नत भी फजर से पहले ही है, कोई बात नहीं। जो आ, जब आप उस वक्त जागे तो वही आपका वक्त है। मान लीजिए सूरज निकल आया, आधा घंटा हो गया सूरज निकले, तो वक्त तो निकल चुका है, लेकिन वो जो वक्त निकल चुका, अब जब आप नमाज पढ़ रहे हैं आपका असल वक्त वही है, क्योंकि जागने वाला जब जागता है वही उसका वक्त होता है नमाज का।
जी।
इसीलिए इस मसले में उलमा के दरमियान इख्तिलाफ है कि कोई सूरज निकलने के बाद जागा और फजर पढ़ रहा है तो ये कजा है कि अदा है।
जी।
शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया वगैरह ने कहा कि ये कजा नहीं है, कजा तो वो है जो जानबूझ करके वक्त निकाला है आपने, ये तो आपका असल वक्त है क्योंकि आप वहीं जागे हैं, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मन नामा अनिस सलाते औ नसियहा फलयुसल्लिहा इज़ा ज़करहा, तो जिस वक्त आपको याद आ रहा है या जिस वक्त आप जाग रहे हैं वही आपका वक्त है।
जी।
तो आप ये मत सोचिए कि वक्त निकल गया, वही आपका वक्त है।
जी। जी।
जी। जी, जी, वाज़ेह।
ठीक है दानिश भाई, बहुत-बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाहु खैर हमारे साथ जॉइन होने के लिए। अ, शेख अगर कोई अ, सुबह में हमेशा लेट ही उठता हो तो सारी तैयारियाँ कर रहा है, सारे इंतज़ामात कर रहा है।
नहीं तो हम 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 असल में जवाब हमारा उसका नहीं है, जवाब हमारा इस सवाल का है कि कभी बाई चांस किसी उज्र की वजह से कोई लेट उठ गया, मान लीजिए अलार्म लगा के सोया, अलार्म लगा के सोया, सारा इंतजाम करके सोया, फिर भी नींद नहीं खुल सकी, हो सक, हो सकता है और हो जाता है ऐसा।
जी। नहीं मतलब जी।
भाई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक बार हो गया, सोए और जिनको जगाना था वो भी सो गए, सारे लोग सो गए, पता चला कि जो है सूरज निकल आया।
जी, जी।
तो अगर किसी के साथ ऐसा होता है तो ये उज्र है, लेकिन बाकायदा वो अलार्म सेट करके सोए सात बजे आठ बजे का, तो इसको थोड़ी कहेंगे कि जो है उसकी नमाज छूट गई, उसने जानबूझ के छोड़ा, ये तो हराम है।
जी। अगर जैसे कोई इंतज़ाम करता है शेख अलार्म वगैरह लगा रहा है, लेकिन उसके बावजूद कई-कई दिनों तक नहीं उठ पा रहा है। और जब उठ रहा है तब आँख खुल के नमाज़ तब आँख खुल रही है जब आँख खुल रही है तब नमाज़ पढ़ रहा है।
भाई वो अप, नहीं तो देखिए, अगर हकीकत में आ, उसके कस्द का इसमें कोई दखल नहीं है तब वो माजूर है। बस ये है कि इंसान मुजाहिदा करे अपने आप, इसी को तो जिहाद कहा जाता है, जिहाद इसी को कहा जाता है कि अपने नफ्स से मुजाहिदा करें, कोशिश करें।
जी।
एक बार जो है छूट गई, दोबारा और अच्छे से कोशिश करें। अब जो है आपने एक दिन तरीका बताया था कि जब अलार्म लगाएं तो थोड़ा घड़ी को दूर रखें, हाँ, ताकि उठ के जाके बंद करना पड़े।
जी, जी। जी, जी। <chuckles> जी।
हाँ, और अलार्म थोड़ा ऐसी घड़ी में अलार्म लगाएं कि जिसकी आवाज सुनने के बाद नींद आ ही ना सके आपको। तो आदमी कोशिश करेगा तो बहुत सारे तरीके हैं।
जी, जी, जी। जी, जज़ाकल्लाहु खैर शेख।